दर्शक बीन नमस्कार मैं हूँ आचर रामत कृष्णा साश्त्री और आपका प्रेयोटोब चैनल एस्टलोजर एक्सपर्ट चैनल में आपका स्वागत है आज में आप लोग को विशेश एक दूसरा जो चैनल मैंने अभी निर्माड किया है दिब ग्यान मंत्रा आप उस चै करेंगे तो इसमें भी आपको ज्यान के बाते जो है आपको सुनने को मिलेगा तो आज हम उपस्तित हुए हैं पुत्र प्राप्ति के नमें त्यार था जो उपाय मैं इससे पहले आपको प्रस्तुत किया है उन उपाय से बिलकुल हटकर जो उपाय मैं आज आपको लेकर उपस्तित हैं वो सभी बाहदा को दूर करने के लिए ये सहज उपाय हैं इसको आप सहज तरीके से आपको निवारण कराएंगे तो आपको अच्छा आपको लाब मिलेगा और संतानमी पूत्र प्राप्ति करने के लिए बिश्यसकर महिलाव का जो डेट होता है उसमें दस्मा आपको कई वीडियो में मैंने इसका गणना भी मैंने आपको बताया है तो ऐसा ही आज मैं आपको इनके अलावा भी जैसा कि कुंडली के अंदर इस्तर जाने ग्रहों का छाया बिद्देमान होता है शंतानमी चेत्र में तो ये वीधी सभी फेल होते हैं और उसके लिए आप आगे बढ़ने के मैं आपको आग्या दोंगा क्योंकि उससे आपको अगर पहले एक अथा दो कन्या उत्पन हो चुकी हैं तो उसमें आपको रिक्स की आवस्ता नहीं रहता इसलिए इसी तर्के साब आगे बढ़ेंगे उसका मैं काम ना करता हूं और किसी परकार के को बनने वाले महिलाव के लिए विश्च कर शुब मुहरत में जैसा सुकलपक्षय के गुरु पुष्य योग होता है आत्पा रभी बार के दिन पुष्य नक्षतर होता है शुब योगत पा शुब बार के दिन आप पीली कौडी लेकर पीले धागे में बांद के महिलाव को कमर में बांद देने चाइए सिधे जो हाथ है आत्पा सिधे करवट के तराप पीले कौडी महिलाव को बादन चाइए जिसे पुत्र प्राप्तिक के कामना सिधोता है बर्गत के पत्ते में स्वस्तिक बना कर भगवार गणेजी के चरण में अथबा भगवार शिर्किष नके चरण में ले जाकर और्पन करेंगे और मने में कामना करेंगे कि मेरा पुत्र प्राप्तिक जो संकलप है पुत्र का मारा शिकर शंपन्नकि इस पर करके कामना रखेंगे तीसरा कुश्चल के फोकस करते हैं घर के बाहर कोई भी काली गाए मिलता हो आप अपने घर में हो अत्पा घर से बाहर कहीं भी आप जाते समय आते समय अत्पा घर में बादा हुआ कोई भी हो काली गाए है तो उनके सामने हाथ जोड़कर विनम्न प्राथना करने के बाद उस काली गाय के माथे पर एक बार हाथ जरूर फेरिय का जिससे पुत्र प्राप्ति के जो कामना होता है वो पूर्ण होता है हमारे ये प्रोणार पौराणी की जो गरंथ है उसमें विदित तरीके से उल्लेख चोथा है आपके घर के बाहर अगर कोई भीकारी आता है वो भी बाले अवस्ता में योबा अवस्ता में अगर कोई भीकारी घर के बाहर आता है तो उसे गुड के खीर बना के आप खिलाएए और गुड के खीर बना के आप नहीं खिला सकते हैं तो गुड अत्वा खीर में खी पीपल या बरगत पर बुधवार के दिन दिपक जला कर ग्यारा दिन परिकर्मा करने से पूत्र प्राप्ति के कामना शिद होता है ये बरगत के पेरिण में करना है और 11 सनिवार को अत्पा मंगलवार को पिपल के पेड़ के निचे दिपक जलाके पांच परिकरमा करने से पूत्र प्राप्ति के कामनाई पूड होता है और जो पूत्र प्राप्ति शेत्र में आई बाधाय भी दूर होता है स्रवन नक्षत्र के दिन या पुष्य नक्षत्र के दिन आप स्रवन नक्षत्र अत्पा पुष्य नक्षत्र किसी ब्रामण द्वारा आप दिखाईएगा और पुष्य नक्षत्र स्रवन नक्षत्र के दिन अरण के जो जड होता है उसे लेकर महिला कमर में बाधना चाहिए जिससे पुत्र प्राप्ति में आई बाध है, पुत्र प्राप्ति के लिए गर्वब बाधा कोई भी समश्या है वो दूर हो जाता है। के दिन उसका सेवन करें और गर्व कंशिव करने से पुत्र प्राप्ति होता है। जिस दिन सेवन करेंगे उसके एक दो घंटे कंदर गर्व कंशिव हो जाना चाहिए। यह भी एक विधान प्रस्तु थे। के दिन सेवन करें और गर्व कंशिव करने से पुत्र प्राप्तिक कामना पूर होता है। पति अत्पा पत्नी दोनों मिलकर अत्वा अकेले भगवान स्रिकिष्न का बाल्य वस्ता का तस्विर रखकर प्रति दिन इस मंत्र का जब करें। देवकी सूत गोविंदा बाशु देवा जगद पति देही में तनयाम क्रिष्ना त्वामाहम स्रनागता। इस मंत्र का जब करेंगे और डिस्कृप्शन पर यह मंत्र लिखाओ आपको मिलेगा। रेभती नक्षत्र के दिन बेल के पत्ते आपको लाना होता है। रेवती नक्षतर के दिन आप किसी बेड़ जो बेल होता है उसके पेड़ के निचे जाकर पती पतने दोनों जाएं अत्पाके ले जाएं जाकर उन्से प्राथना करें कि भगवन सिव के सोरुप मानते हूं मैं आपको पुत्र प्राप्ति के लिए मैं आपका सहरा चाहती हू आप मुझे आसरवात परदान करें और मैं आपका कल एक पत्ता ले जाकर उसको मैं बारिक करके पीछने के बाद मैं दूद के साथ सेबन करूंगी जिससे मेरा पुत्र प्राप्ति का जो कामना है वो पूर्ण हो ऐसा किरपा परदान करें इस परकार से कामना करके आप आएं और अगले दिन वहां से बेल का पत्ता तोड़के लाके भगवान सिर्केशन अत्पा बहुली नात के स्परण करते हुए उस पत्ते को दोध में पकाएं अत्पा उसको घोटकर आप दोध में रखकर एक गिलास कच्चा दोध के साथ आप उसको से बन करें जिससे पुत्र प्राप्ति के जो कामना है आपका वो पूर्ण होगा जो भी वीधी अभी मैंने आपको पुत्र प्राप्ति की निमित्यार्थ जो बताया है ये आपका शफल एबं शटिक भीधी है इसके लाब अभी कोई भी जिग्यासा आपके मन में हैं कोई भी जानकारी आप लोगों चाहते हैं उन जानकारी शको से संतुस्ट हो कर अगर आप लोग आगे बढ़ना चाहते हैं 100% पुत्र प्राप्ति की कामना से अगर आप लोग आगे बढ़ना चाहते हैं तो हमारा जो परामर सोrak होगा उस्से पे करने की परस्षाद आप all description कि अऊसे नमर्म के माध्दयम का चाया तो विद्ध्यमान नहीं है अत्वा संतान प्राप्ति के लिए किस मैने आप लोग को उपयुक्त समय होगा अत्वा घर में कोई छोटा उपाय करने से आपको शिग्र पुतर प्राप्ति का काम नश्ची दो हो सकता है इस परकार के उपाय अत्वा कोई प्रापर दव का निवारन आपको शत परतिशद फ़लित इंशाफल जो बीदी होगा हम आपको बताएंगे योटूब के माध्यम से अथवा इंस्टाग्राम के माध्यम से फेस्वूक के माध्यम से अथवा अने-टर के माध्यम से अगर आप लोगो देख रहे हैं और आपने अब तक हमा और भग्वान शिर किसना उनको शानिद्य वंकर उनके गरभमी पुत्र सुरु पर जा कर उनको पुतरलाब का कामना पूनकर्यारियो